ऑलराइट फ्रेंड्स, तो लास्ट वीडियो तक हमने देख लिया था कि कैसे हम अपना कलर दे सकते हैं, उसी के साथ साथ हम टेक्स्ट में स्टाइल कैसे दे सकते हैं, काफ़ी सारी बातें हुई थी। इस वीडियो में हम थोड़ा सा Buttons के बारे में जानते हैं, तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात तो मैं आपको एक बता दूं एक बात कि ये स्कैफोल्ड है, स्कैफोल्ड की ही प्रॉपर्टीज़ चल रही हैं अभी तक, जैसे कि ऐप बार, तो ये ऐप बार चल रहा है, बॉडी, तो ये बॉडी क्या है, सेंटर से स्टार्ट हो रही है और सेंटर पे ख़त्म हो जा रही है। इसी में एक बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है जिसको बोलते हैं Floating Action Button. आप यहाँ पे देख लीजिए Floating Action Button कुछ इस तरह से। अब ये एरर दे रहा है क्यों, क्योंकि आप होवर करो इस पर तो देखो यहाँ पे बोला कि रिक्वायर्ड है ऑन प्रेस प्रॉपर्टी, यानी कि इसमें आपको पता ही है हर चीज़ प्रॉपर्टी के हिसाब से चलती है यहाँ पे। तो मैं ऑन प्रेस को नल कर देता हूँ, मतलब कि इस बटन को जब दबाएंगे तो क्या होगा, ऑन प्रेस क्या होगा, तो वो कुछ नहीं होगा। मैं रीलोड करूँगा, नल कर रखा है मैंने कि दबाने पे कुछ नहीं होगा, फालतू का बटन है। तो ये देख रहे हो बटन, ये बटन यहाँ पे आ चुका है। ये बटन क्या है, हमारा Floating Action Button है। अगर आपको याद हो तो यही वही वाला बटन है जो स्टार्टिंग में हम हमारे बाय डिफ़ॉल्ट वाले ऐप में आया था Flutter के, ठीक है। तो ये हमारा क्या हुआ, ऑन प्रेस बटन। अब इसके अंदर कुछ है भी नहीं तो मैं चाइल्ड दे देता हूँ, child icon icons dot refresh कुछ ऐसे, और रिलोड करूँगा तो रिफ्रेश का यहाँ पे एक आइकन आ जाएगा कुछ ऐसे, ठीक है। तो ये Floating Action Button हो गया। अब ये बटन कुछ करता तो नहीं, दबाने पे क्या होगा वो हम यहाँ पे हमको बताना पड़ेगा। तो बटन को प्रेस करने पे क्या होगा, ऑन प्रेस बटन फंक्शन को कॉल कर देंगे हम। ये हम का हम खुद का कस्टम फंक्शन बना रहे हैं जिसमें होगा कुछ नहीं, button pressed by the user ऐसा प्रिंट कर देंगे हम सिंपली कि बटन प्रेस कर दिया यूज़र ने, कुछ इस तरह से। और हमको क्या करना पड़ेगा, एक चीज़ और यहाँ पे इसको थोड़ा सा कॉमा लगा के सेव कर दूँ ऐसे, हाँ। अब हम सिंपली बता सकते हैं कि भाई ऑन प्रेस बटन फंक्शन को कॉल कर दो कुछ ऐसे, ठीक है। अब रन कर रहे हैं, रिलोड करके रन किया तो देखो चीज़ें हमारी काम नहीं कर रही हैं। क्यों, मैं आपको बताता हूँ। ये वाली पार्ट थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, समझने वाली बात वो ये है कि जैसे ही वो Flutter कोड को रीड कर रहा है ना, तो रीड करते करते जैसे वो नीचे आया, उसने देखा फंक्शन है, तो उसने इस फंक्शन को सिंपली कॉल कर दिया, ठीक है, डायरेक्ट कॉल कर दिया बिना बटन को प्रेस किए। मैं चाहता हूँ कि जब बटन प्रेस हो तभी चीज़ हमारी कॉल हो। इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इसके लिए हम simply without passing the function we can pass the pointer to that function, वो इसको हटा देंगे तो कुछ हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। आ, फिर हम इसको क्या करेंगे, रीलोड करेंगे, और रीलोड करेंगे तो क्या होगा, अब वो डायरेक्टली रन नहीं होगा जब बटन को प्रेस करेंगे, क्योंकि हमने pointer to that function pass कर रखा है, तो चीज़ें हमारी काम करेंगी। ऐसे हमने देखो button pressed by the user, मैंने फिर प्रेस किया तो button pressed by the user, कुछ ऐसे। अब कई लोग यहाँ पे कॉन्स्ट भी लगा सकते हैं, बट कॉन्स्ट लगाने पे ना दिक्कत हो जाएगी। दिक्कत क्या हो जाएगी कि इनवैलिड कॉन्स्ट, यहाँ पे इनवैलिड मतलब एरर आ जाएगा यहाँ पे। वो एरर क्यों है? क्यों? क्योंकि इसलिए क्योंकि ये चीज़ें कांस्टेंट नहीं है। जब भी फंक्शन कॉल होती है, एपीआई कॉल होती है, कोई डेटा मंगवा रहे होते हैं, कोई डायनेमिक चीज़ हो रही होती है, मतलब कि चीज़ें चेंज हो रही होती हैं, तब never ever ever use const keyword. आप ये चीज़ कांस्टेंट है तो यहाँ पे कॉन्स्ट लगा लेना, बट यहाँ पे कभी कॉन्स्ट मत लगाना। तो एक लर्निंग और हो गई यहाँ पे आपकी। तो ये बटन है काफ़ी इंपॉर्टेंट, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब हम और बटन्स का इस्तेमाल करना सीखते हैं कि कैसे और कौन-कौन से बटन्स हैं हमारे, कौन-कौन से बटन हमको यूज़ करने आने चाहिए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक हुआ करता था पहले रेज्ड बटन, ठीक है, और उसी के साथ साथ एक हुआ करता था फ्लैट बटन। अब ये दोनों बटन क्या हो गए, डेप्रीशिएट हो चुके हैं, मतलब कि ये दोनों फंक्शन, ये दोनों बटन जो है आप यूज़ नहीं कर सकते Flutter 2 में, ठीक है। तो आपको कौन सा यूज़ करना है, एलिवेटेड बटन का यूज़ करना है। तो जो टेक्स्ट है, टेक्स्ट लिखा है ना हेलो Flutter, इसको मैं हटाऊंगा पूरा का पूरा और क्या लिखूंगा, एलिवेटेड बटन। और देखो ये अपने आप बता रहा है कि ऑन प्रेस देना ज़रूरी है और चाइल्ड भी आप दे देना। तो मैं थोड़ा सा उसको अरेंज कर रहा हूँ कुछ ऐसे। बटन प्रेस करने पे क्या होगा वो हम यहाँ पे बना ही सकते हैं, आपको पता ही है, तो वो हम बाद में बनाएंगे, छोड़ो अभी के लिए। चाइल्ड में मैं चाइल्ड तो कुछ दे ही दूँ, यहाँ पे नल कर देता हूँ अभी के लिए, ठीक है। चाइल्ड में मैं कुछ दे देता हूँ, चाइल्ड में मैं लिख देता हूँ टेक्स्ट और मैं लिख देता हूँ दिस या माई बटन या क्लिक मी, क्लिक मी, और ऐसे इसको हॉट रिलोड करूँगा आर दबा के। ये देख रहे हो छोटा सा बटन दिख रहा है, क्लिक मी, यहाँ पे क्लिक करके हम कुछ ना कुछ कर सकते हैं। अब ऑन प्रेस आपको बनाना है तो बहुत ही ईजी है, मैंने आपको बताया था। वॉइड आप बना सकते हो elevated one, elevated button press का फंक्शन है ना। उसमें आप क्या कर सकते हो, सिंपली प्रिंट कर सकते हो कि एलिवेटेड बटन प्रेस्ड, कुछ ऐसे, ठीक है। और यहाँ पे भी आपको सेम कहानी करनी पड़ेगी, सेम कहानी मतलब यहाँ पे आपको कहाँ गया नल, कहाँ दे रखा था मैंने, ये रहा। आपको यहाँ पे भी कैसे देना पड़ेगा, elevated, elevated button, elevated button press function को एज अ पॉइंटर आपको पास करना पड़ेगा कुछ इस तरह से, ठीक है। अब ये फिर एरर दे रहा है क्योंकि कॉन्स्ट है, यहाँ पे कॉन्स्ट हटा दो, ठीक है। अब चीज़ आपकी काम करेंगी, ठीक है। तो रिलोड करेंगे, रिलोड किया मैंने इसको, तो अब मैं आपको दो बटन प्रेस करके दिखाता हूँ। पहला बटन है, आप देख रहे हो थोड़ा चेंज भी हुआ है थोड़ा सा, है ना। तो मैंने पहले ये बटन दबाया तो क्या आ रहा है, button press by the user, और ये बटन दबाया तो एलिवेटेड बटन प्रेस, है ना, एलिवेटेड बटन प्रेस होगा यहाँ पे। और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हमारा button press by the user होगा। तो ये दो बातें हमारी, दोनों बटन हमारे अलग हैं, उनके फंक्शन मैंने बता रखे हैं। और एज अ पॉइंटर आपको चीज़ों को पास करना है, वो भी आप थोड़ा सा ध्यान रखना। आपको स्टाइल देनी है, यहाँ पे स्टाइल आपको एलिवेटेड बटन का स्टाइल देना है तो आप स्टाइल दे सकते हो। आपको स्टाइल अगर नहीं आ रहा कि स्टाइल कैसे देना है तो होवर करो और देख लो कि बटन स्टाइल देना है आपको। अब ये भी नहीं आ रहा स्टाइल वगैरह पे मैं ज़्यादा फोकस करना नहीं चाहता, बट स्टिल आपको स्टाइल वगैरह देखना है तो यूज़ डॉक्यूमेंटेशन। सिंपली मैं ये बोल सकता हूँ यूज़ डॉक्यूमेंटेशन और सिंपली यूज़ स्टैक ओवरफ्लो वगैरह, ठीक है। आपको स्टाइलिंग वगैरह तो एटलीस्ट क्या है कि थोड़ा बहुत आपको प्रैक्टिस सही आती है कि थोड़ा इधर से करा थोड़ा उधर से करा। बट हम यहाँ पे क्या करेंगे, चीज़ों को सिंपल रखेंगे, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड मैं अभी नहीं करूँगा क्योंकि जब प्रोजेक्ट्स आएंगे तब हम चीज़ों को देखेंगे, ठीक है। उसी के साथ साथ मैं आपको एक होमवर्क देना चाहता हूँ। उस वो होमवर्क ये है कि टेक्स्ट बटन है होता है, ठीक है। टेक्स्ट बटन होता है कि नहीं होता पहले तो आपको ये चेक करना है, और उसके साथ साथ आपको थोड़ा सा इसको एक्सप्लोर करना है कैसे कर सकते हैं। सिमिलर आपको सिमिलर जैसे हमने ये किया एलिवेटेड बटन, प्रॉपर्टीज़ दिए जा रहे हैं बस, तब से और कुछ नहीं कर रहे, तो उसमें भी हमको क्या करना है, प्रॉपर्टीज़ ही देते जाना है, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो के लिए रखते हैं हम इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।